नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सर्वेश कुमार सिंह, आयुर्वेद चिकित्सक, आप सभी का अपने YouTube channel Ayurveda Sanjivan पर हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि स्वास्थ्य से संबंधित नई जानकारी आपको मिलती रहे। साथ ही दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। दोस्तों, गुदा रोगों के अंतर्गत आज जिस विषय पर हम आपसे चर्चा करने वाले हैं वो है fissure, chronic fissure, acute fissure और Sentinel टैग के बारे में। दोस्तों, ये विषय ऐसा है कि अमूमन अधिकतर अधिक मरीजों को अधिकतर मरीजों को Sentinel टैग की समस्या रहती है, लेकिन ये फिसर की वजह से होता है। एक्यूट फिसर या क्रोनिक फिसर की कंडीशन में जब वहाँ पे इन्फ्लामेशन होती है, वहाँ पे कट लगता है, घाव बनता है, तो उसकी वजह से धीरे धीरे ज़्यादा प्रेशर देने की वजह से, शौच में जोर लगाने की वजह से धीरे धीरे वहाँ पे जो डेवलपमेंट होता है शौच के रास्ते के बाहर, उसी को sentinel tag, sentinel pile mass कहते हैं। आप हमारे पीछे के वीडियो में उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों, अधिकतर केसेज में केवल Sentinel टैग के ऑपरेट आपरेशन हो जाते हैं, चाहे वो किसी विधि से हो, लेकिन जो मेन मेन कारण होता है फिशर का, उसको ठीक नहीं किया जाता है, जिसकी वजह से आगे भविष्य में उस प्रकार की चीज़ें Sentinel टैग दोबारा उत्पन्न होने की पूरी संभावना रहती है। अगर आप अपने रूटीन को और कॉन्स्टिपेशन को अगर ठीक नहीं करते हैं, मोशन ठीक नहीं होता है, तो भविष्य में भी उस प्रकार के Sentinel टैग दोबारा उत्पन्न होने की पूरी संभावनाएं बनती है। दोस्तों, इसी विषय पे हम आपसे चर्चा करने वाले हैं, क्या आपरेशन के बाद, Sentinel टैग के आपरेशन के बाद आपका फिसर ठीक हो जाएगा या दोबारा Sentinel टैग उत्पन्न होगा कि नहीं, इसी विषय पे हम आपसे चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, आप में से अधिकतर लोगों को जो Sentinel टैग होता है, अधिकतर मरीजों को Sentinel टैग बाहरी मस्सा, जिसको वादी बवासीर भी कहते हैं, उसकी उत्पत्ति होती है। एक सामान्य कार्य होता है कि धीरे धीरे केवल प्रेशर देने की वजह से उस प्रकार का Sentinel टैग पाइल मास आपके पैखाने के रास्ते के बाहर उत्पन्न हो जाता है और धीरे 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 वो एक बड़ा आकार लेते हुए आपके पैखाने के रास्ते को कवर करना शुरू कर देता है। लेकिन जो दूसरी कंडीशन है दोस्तों, अधिकतर जो Sentinel टैग हमने देखे या जो शास्त्रों में वर्णित है, जो वादी बवासीर की उत्पत्ति होती है, वो एक्यूट फिशर, क्रोनिक फिशर, धीरे धीरे एक्यूट फिशर जब क्रोनिक फिशर में तब्दील हो जाता है और वहाँ पे यदा कदा बीच बीच में पंद्रह दिन, बीस दिन, एक महीना, दो महीना, छः महीने पे आपके शौच के रास्ते पे एक व्रण बनता है, घाव बनता है, फिर वहाँ पे एक जो डेवलपमेंट स्टार्ट होती है वो Sentinel टैग के रूप में बाहर आती है। इस प्रकार की जो व्रण है दोस्तों, घाव है, वो फिशर की वजह से डेवलप होता है। तो इसलिए Sentinel टैग जो होता है उसका जो मूल मूल कारण होता है वो फिशर होता है, उसकी वजह से उस प्रकार का जो मस्सा होता है, वादी बवासीर जो होती है, वो डेवलप होती है। कुछ केसेस में बहुत मिनिमम केस ऐसे होते हैं जहाँ पे फिशर की समस्या नहीं होती और Sentinel टैग उत्पन्न होता है। वो केस ज़्यादातर डेवलप होता है फीमेल्स में ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, गर्भावस्था के दौरान जो उस प्रकार के मस्से उत्पन्न होते हैं वो बिना फिशर की वजह से डेवलप होता है, क्योंकि वहाँ पे प्रेशर बनता है। कुछ सामान्य मरीजों के, सामान्य पुरुषों में भी उस प्रकार की दिक्कत केवल कुंथन करने से, पैखाने के रास्ते पे पैखाने पैखाना करने के लिए, शौच करने के लिए जो प्रेशर देते हैं, जो दबाव देते हैं, उसकी वजह से जो डेवलपमेंट होती है वो Sentinel टैग वादी बवासीर के रूप में होता है। तो ऐसी स्थिति में ये जो अलग अलग कंडीशन बनती है दोस्तों, ये चिकित्सक उसके अनुसार डायग्नोज करके और तब उसकी चिकित्सा करते हैं। अगर सामान्य Sentinel टैग है जो आपके पैखाने के रास्ते पे है, जिससे कोई तकलीफ़ नहीं हो, हो रही है, कोई तकलीफ़ नहीं है, तो ऐसी स्थिति में आप उसको अवॉइड कर सकते हैं। लेकिन अगर वहाँ पे तकलीफ़ हो रही है और बीच बीच में वो परेशान कर रहा है, तो ऐसी स्थिति में आप उसको अवॉइड नहीं कर सकते, क्योंकि कुछ न कुछ कारण है, बिना कारण के आपको पैखाने के रास्ते पे तकलीफ़ नहीं हो सकती। इस चीज़ को सबसे ज़रूरी है समझना। दूसरी कंडीशन है दोस्तों, अगर आप किसी मेडिकल एग्जामिनेशन में जा रहे हैं, ऐसे कमेंट आते हैं लोगों के, कुछ कमेंट्स, जिससे कि मेडिकल एग्जामिनेशन हो रहा है, आदमी भर्ती की तैयारी कर रहा है, पुलिस की तैयारी कर रहा है, फौज की तैयारी कर रहा है, ऐसी स्थिति में जो मेडिकल एग्जामिनेशन होता है वो एनल कैनाल का होता है, जो खास तौर से बाहर चेक किया जाता है। ऐसी स्थिति में अगर आपके पैखाने के रास्ते पे Sentinel टैग है तो वहाँ पे आप मेडिकल परीक्षण से परीक्षण में फेल हो सकते हैं, क्योंकि उस प्रकार का Sentinel टैग वहाँ पे एक बड़ा कारण बन जाता है आपको छांटने के लिए। ऐसी अवस्था में अगर आप मेडिकल एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, भले पैखाने के रास्ते पे जो वादी वादी बवासीर है, जो बाहर मस्सा है, भले उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आप मेडिकल एग्जामिनेशन में जा रहे हैं तो उस प्रकार के मस्से को क्षार सूत्र विधि द्वारा आसानी से रिमूव किया जा सकता है। तो आप क्षार सूत्र विधि से उस प्रकार के मस्से को ऑपरेट करा सकते हैं। दूसरी कंडीशन आती है दोस्तों, जैसे अधिक मरीजों के कंप्लेन आते हैं या ऑनलाइन कंसल्टेशन में भी अधिक मरीज सवाल पूछते हैं कि सर हमने फिशर हुआ था, हमने ऑपरेट कराया और बाहर मस्सा था, Sentinel टैग था, उसका ऑपरेट कराया और ये चीज़ें हमारी फिर से डेवलप हो रही है, फिर से दिक्कत हो रहा है। ऐसी स्थिति में दोस्तों जो आज का विषय हमने आपके लिए लाया है समझने के लिए कि इस चीज़ को समझें। अगर फिशर की वजह से, फिशर बनने की वजह से, क्रॉनिक फिशर तब्दील होने की वजह से शौच के रास्ते पर दर्द होते ही और Sentinel टैग की उत्पत्ति होती है, बाहर मस्सा डेवलप हो रहा है, ऐसी स्थिति में वो केवल बाहरी मस्से को रिमूव कर देना, चाहे वो किसी विधि से, चाहे वो क्षार सूत्र से हो या जनरल सर्जरी से हो, केवल वो मस्सा रिमूव हो जाए उससे आपकी वो परेशानी नहीं ख़त्म होगी। सबसे ज़रूरी होता है जो फिसर बेड बनता है, जो फिसर का मेन कारण है, उसको दूर किया जाना चाहिए। जब तक वो दूर नहीं होगा, अगले दो चार छः महीने साल भर में फिर से आपका दूसरा डेवलपमेंट हो जाएगा और आपकी तकलीफ़ वहीं की वहीं रहेगी। ऐसी स्थिति में दोस्तों आपको जज करना है, ख़ासतौर से चिकित्सक के माध्यम से जहाँ पे आप चिकित्सा करा रहे हैं, कि जो आपका फिशर है वो अब भविष्य में उस, उतना तकलीफ़ देगा या नहीं देगा या क्या पोजीशन रहेगी। ऐसी स्थिति में सबसे महत्वपूर्ण होता है दोस्तों कि उस फिशर की चिकित्सा के साथ साथ उस Sentinel टैग की चिकित्सा होनी चाहिए, क्योंकि जब तक वो फिशर बेड जिसकी वजह से आपका शौच के रास्ते पे बार बार घाव बन जा रहा है, जब तक वो ठीक नहीं होगा, कम्प्लीटली हील नहीं होगा, तब तक आपका वो रोग ठीक नहीं होगा और आपको उस रोग से मुक्ति नहीं मिलेगी, आपको आराम नहीं मिलेगा। आप खुद जज करेंगे कि महीनों हो जाएंगे आपका वो हील हो गया, लेकिन अदर जो मेन समस्या थी शौच करते समय, वो समस्या आपकी नहीं जा रही। ये समस्या तभी आती है जब कॉन्स्टिपेशन रहता है और कुछ मरीज 20 से 25 मरीज ही होते हैं जो बेहतर हो जाते हैं, बाकी अधिकतर मरीजों में वो कॉन्स्टिपेशन अगर हैबिचुअल है, कॉन्स्टिपेशन के वो पेशेंट हैं, पैखाना 24 घंटे में एक बार जाते हैं या दो दिन पे जाते हैं या दिन भर में चार बार जाते हैं, ऐसी स्थिति में उनको तकलीफ़ रहेगी एनल कैनाल पे। ऐसी स्थिति में दोस्तों उस फिसर की चिकित्सा के साथ साथ Sentinel की चिकित्सा होनी चाहिए, यानी कि जब तक उस पैखाने के रास्ते की चिकित्सा ना हो, आपके कॉन्स्टिपेशन को ब्रेक ना किया जाए, आपका वो कॉन्स्टिपेशन पूरी तरह से दूर ना किया जाए, तब तक आप उस रोग से मुक्त नहीं हो सकते हैं। इसका खास तौर से ध्यान रखना है। ऐसी स्थिति में दोस्तों जब तक जो फिसर का कारण है जब तक वो दूर नहीं होगा, आपकी वो समस्या नहीं दूर होगी। इसलिए केवल बाहरी मस्सा Sentinel टैग को ऑपरेट कराने मात्र से ही आप उस रोग से मुक्त नहीं हो सकते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखेंगे दोस्तों कि जब भी आप अपनी चिकित्सा कराएं किसी भी चिकित्सक से जो एक्सपर्ट हो, तो इस बारे में भली बात जानकारी कर लें कि भविष्य में किस प्रकार की टेंडेंसी रहेगी। ईमानदारी पूर्वक चिकित्सक अप, अपनी बात उस रोग के बारे में बताएंगे क्योंकि इस प्रकार की चीज़ें एक कॉमन होता है, लेकिन जो मूल कारण होता है जब तक उसको दूर नहीं किया जाएगा वो समस्या आपकी वहीं की वहीं बरकरार रहेगी और भविष्य में फिर से दोबारा डेवलपमेंट Sentinel टैग के इंटरनल पाइल मास के संभावना पूरी तरह से बनती है। ऐसी स्थिति में दोस्तों आप इस विषय को अच्छी तरह से जज कर लें। अगर आपके मन में इस विषय से संबंधित या किसी विषय से संबंधित कोई सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट के माध्यम से अपने सवाल पूछ सकते हैं। और दोस्तों अगर आप दूर हैं, नज़दीक में नहीं है, हमारे क्षेत्र में नहीं है, तो भी आप ऑनलाइन कंसल्टेशन के माध्यम से हमसे कंसल्ट कर सकते हैं। दोस्तों इस प्रकार से गुदा रोगों के अंतर्गत जो भ्रम है, जो स्थितियां हैं, जो अधिकतर बनती है, खासतौर से जहाँ पे अधिक जागरूकता नहीं है, चिकित्सक भी बस आप जिसके लिए गए हैं वो मस्सा हटा दिए, आपका मेन कारण दूर हुआ ही नहीं। ऐसी स्थिति में दोस्तों सबसे ज़्यादा जागरूक होने की आपको आवश्यकता है और चिकित्सक के माध्यम से ही ये चिकित्सा हो सकती है। तो आप एक्सपर्ट के पास जाएं, क्षार सूत्र चिकित्सक के पास जाएं और आप अपनी चिकित्सा भली भांति और पूरी तरह से कराएं, क्योंकि शौच का रास्ता है दोस्तों, उसको आसानी से ठीक भी किया जा सकता है, लेकिन अगर वही चीज़ कठिन परिस्थिति हो जाती है, जीर्ण हो जाती है, तो उसकी चिकित्सा भी क्षार सूत्र चिकित्सक के लिए दिक्कत पैदा करती है। इसलिए कॉन्स्टिपेशन को दूर करना है और उस फिसर की बनने की जो मेन वजह होती है वो कॉन्स्टिपेशन ही है। कुछ कंडीशन में एनल स्फिंक्टर स्पाज्म होता है, पैखाने का रास्ता बहुत टाइट होता है, उसकी वजह से भी चीज़ें डेवलप होती है। ऐसी स्थिति में चिकित्सक आकलन करेंगे, आपका एग्जामिनेशन जब तक नहीं करेंगे, पीआर नहीं करेंगे, तब तक उस स्फिंक्टर का, उस मसल्स का अनुमान नहीं ल-, नहीं लगाया जा सकता है। तो इसलिए चिकित्सक के अनुसार ही चिकित्सा कराएं और बाकी चीज़ें आप चिकित्सक से परामर्श करके उनसे समझ लें। तो दोस्तों इसी के साथ आज का जो विषय है यहीं समाप्त होता है। अगर आपके मन में किसी प्रकार का सवाल है तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में कमेंट के माध्यम से ज़रूर पूछें और इस प्रकार का जो विषय है दोस्तों इसको अपने जानने वाले लोगों को शेयर करें ताकि लोगों में जागरूकता हो। और दोस्तों इसी के साथ आज का विषय यहीं समाप्त होता है। नमस्कार।